ऐसे लोग से ऐसे हर से लोग लड़ते हैं। संसार में ऐसे लोगों से संसार के लोग लड़ते हैं जो सज्जन है, शरीफ है, ईमानदार है, जो खून पसीना के कमाई खाते हैं, उससे संसार के लोग जलते हैं, लड़ते हैं, उन्हें परेशान करते हैं, उन्हें सताते हैं, उन्हें मजबूर करते हैं। वास्तव में सच्चाई को असत्य दाबना चाहता है, ईमानदारी को बेईमानी तोड़ना चाहता है। एक सज्जन व्यक्ति को, साधु व्यक्ति को चोर परेशान करता है। एक सती औरत को वेश्या रात दिन उसके पीछे पड़ी रहती है। आखिर ये सब ऐसा क्यों होता है? क्या चिढ़ होती है? तो इसका मुख्य कारण यही होता है कि संसार में जब अधिकतर पाप बढ़ जाता है, अधिकतर बेईमानी बढ़ जाती है, तो आदमी बेईमान यही चाहता है कि संसार में कोई ईमानदार न रहे। वेश्या यही चाहती है कि संसार में कोई सती न रहे। चोर यही चाहता है कि संसार में कोई साधु न रहे। और इसीलिए कहा जाता है कि अंधाधुंध बाजार में न लूटे तो चोर। जहाँ अंधाधुंध मचा है वहाँ न लूटने वाला ही चोर साबित होता है, चोर कहलाता है। इसलिए कि सारे चोर एक ओर हो जाते हैं और ईमानदार व्यक्ति अकेला हो जाता है। जो सच्चा ज्ञान देता है समाज में, समाज में सत्य का ग्रहण कराता है, जिसमें कोई आडंबर नहीं होता है, पाखंड नहीं होता है, लोभ लालच नहीं होता है, उस व्यक्ति को, उस संत से संसार के जो झूठ के प्रचार करते हैं, जो अज्ञानी होते हैं, जिन्होंने भक्ति भजन को धंधा बना लेते हैं, तो वास्तव में वो चिढ़े रहते हैं, वो जलते हैं कि ऐसे व्यक्ति संसार से में न रहे तो तभी हमारा काम, हमारा धंधा चलेगा। इस बात को देखते हुए सदगुरु कबीर साहेब ये शब्द कहते हैं कि देखो भाई, डरो मत, घबराओ मत, तुम ईमानदार पर हो तो ईमानदारी पर चलो, तुम्हारे पास सत्यता है तो सत्यता पर रहो। ये संसार के लोग तुम्हारा कुछ कर नहीं पाएंगे, कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। झूठ सत्य को झूठ कभी दबा नहीं पाता है। साधु को चोर परेशान नहीं कर पाते हैं।
क्षणिक सुख के लिए लोभ लालच में भले ये बहके हैं, लेकिन एक दिन जीत सत्य की ही होती है। जब झूठ ठोकर खाता है, भटकता है, तो खुद सत्य के पास आता है। इसलिए घबराओ मत। ये जितने भी संसार के लोग तुम्हें परेशान कर रहे हैं, ये तुम्हारा कुछ नहीं कर सकते हैं। कैसे नहीं कर सकते हैं? कबीर साहब उदाहरण देते हैं बीजक से। कहते हैं कि ऐसे हरि से लोग लड़तु है, पांडुर कतहूँ गरुड़ धरतु है। कहते हैं कि संसार के लोग ऐसे व्यक्ति से, सज्जन शरीफ से लड़ते हैं, लेकिन ये मान के चलो कि पनिया सांप कभी गरुड़ को परेशान नहीं कर सकता, पनिया सांप कभी गरुड़ को धर नहीं सकता, क्योंकि वो पनिया है और गरुड़ गरुड़ होता है। तो जो सही है, जो सज्जन है, शरीफ है, साधु है, ईमानदार है, वो गरुड़ है। और जो संसार में झूठ है, बेईमान है, जो चोरी करते हैं, जो पाखंड करते हैं, वो पनिया सांप है। आगे उदाहरण कबीर साहब कितना गजब के देते हैं कि मूस बिलाई कैसन हेतु, जम्बू करे के हरी से खेतु। कहते हैं मूस कभी बिलार को तोड़ नहीं सकता है, तोड़ेगा तो बिलार ही मूस को। सियार कभी सिंह से जीत नहीं पाएगा। इसी तरह संसार के लोग हैं। आगे सदगुरु कबीर साहब और सुंदर उदाहरण देते हैं। कहते हैं एक देखा संसारा, स्वान खेद कुंजन असवारा। कहते हैं अचरज एक और मैं देखता हूँ संसार में कि हाथी पर चढ़कर हथुआन जा रहा है, लेकिन नीचे से कुत्ता भौंकता है। उसे ये लगता है कि मैं मैं उस हाथी पर बैठे हुए व्यक्ति को पकड़ लूँगा, लेकिन वो पकड़ नहीं सकता है। ठीक इसी तरह साधु संत सज्जन शरीफ जो ईमानदार होते हैं, जो सती सावित्री औरत होती है, उसे संसार के लोग तरह तरह से भोगते रहते हैं, लेकिन ये हकीकत मान के चलिए कि उस व्यक्ति को कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता है। इसलिए सतगुरु कबीर साहब ये साहस देकर कहते हैं, हिम्मत देकर कहते हैं कि घबराओ मत, वास्तव में सुख का सागर आपको ही मिलेगा, इन संसारियों के बातों में मत पड़ो। आगे कहते हैं कि कहें कबीर सुनो संतो भाई, आई संधि कोई बिरला पाई। कहते हैं कि इस भेद को कोई बिरला ही जानता है कि जीत सत्य की होती है और साँच में कभी कोई आँच नहीं होता। जो सच्चा है, जो सज्जन है, जो शरीफ है, जो सती है, वो निश्चिंत ही वास्तव में सुख के सागर में जाती है। और संसार के जो विषयी हैं, चोर हैं, बेईमान है, उन्हें तरह तरह से ठोकर खाना है। तो इसलिए इस बात को कहते हुए सदगुरु कबीर साहब हिम्मत देते हैं कि घबराओ मत, वास्तव में जीत सत्य की ही होती है। तो आइए इसी के साथ हम अपनी वाणी को समाप्त करते हैं।